नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। इस वक्त की बड़ी जानकारी मिल रही है, NSA Ajit Doval के खौफ में जी रहा पाकिस्तान, जैश आतंकी से कराई रेकी। बड़ी जानकारी इस वक्त की, NSA Ajit Doval की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है क्योंकि एक वीडियो जारी किया गया है, एक वीडियो सामने आया है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल की सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ा दिया गया है। जैश से जुड़े हिदायत उल्लाह मलिक के पास से डोभाल के ऑफिस का रेकी का एक वीडियो सामने आया है। बताया जा रहा है कि यह रेकी पिछले साल की गई थी। मलिक ने डोभाल के ऑफिस और श्रीनगर में अन्य इलाकों का वीडियो रिकॉर्ड किया था। मलिक ने ये वीडियो अपने आकाओं को पाकिस्तान भेजे थे। इसकी जानकारी मिलते ही सुरक्षा एजेंसियां पूरी तरह से अलर्ट हो गई हैं। इस संबंध में एक एफआईआर भी दर्ज की गई। जम्मू के गंग्याल पुलिस स्टेशन में मलिक के खिलाफ यूएपी की धारा 18 और 20 के तहत केस दर्ज किया गया। मलिक को जैश के फ्रंट ग्रुप लश्कर मुस्तफा का प्रमुख बताया जा रहा है। उसे अनंतनाग से गिरफ्तार किया गया था। मलिक के पास से हथियार और विस्फोटक बरामद किए गए हैं। यानी ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं अजीत डोभाल के खौफ में जीता हुआ नजर आ रहा है और इसी वजह से जैश आतंकी से एनएसए ऑफिस की रेकी कराई है, जिसके बाद राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल की सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ा दिया गया। जैश से जुड़े हिदायतुल्लाह मलिक के पास से डोभाल के ऑफिस का ये रेकी का वीडियो सामने आया। बताया जा रहा है कि ये रेकी पिछले साल की गई थी। फिलहाल एक एफआईआर दर्ज भी की गई है और उसे गिरफ्तार कर लिया गया है अनंतनाग से। मलिक के पास से हथियार और विस्फोटक बरामद किए गए हैं।